नहीं नहीं, कर दीजिए कर दीजिए। बस चलो। देखिए, कल जो है, कौन सा मेथड हम लोग कर रहे थे? सब्सटीट्यूशन मेथड से इंटीग्रेशन कर रहे थे। कौन सा मेथड से? कब यूज़ करते थे सब्सटीट्यूशन मेथड? जब फ़ंक्शन मौजूद हो और उसका डेरिवेटिव मौजूद हो, या कोई लीनियर हो, ठीक है ना? लीनियर के केस में भी हम लोग माने थे ना, तो उस केस में हम लोग सब्सटीट्यूशन मेथड यूज़ किए थे। और इसके बाद चार और फार्मूला हम लोग देखे थे, first, second, third and fourth. चार फार्मूला कौन सा? Integration of tan x d x कितना था, याद है? हाँ? Log mod of sec x plus c या इसी का माइनस लॉग, दोनों सेम ही चीज़ है। इंटीग्रेशन ऑफ़ कॉट एक्स क्या देखे थे? Log of sine x plus, आप लोग को बोले थे ना कि इसको डिराइव करके लाना है, लाए हैं आप लोग डिराइव करके? हाँ हाँ। लॉग के अंदर कोई भी चीज मोड इसलिए रखा जाता है कि अंदर वाला क्वांटिटी नेगेटिव नहीं हो, इसीलिए उसको मोड के अंदर रखा जाता है लॉग के अंदर। सेक एक्स डीएक्स का क्या बताए थे? लॉग ऑफ़ क्या बताए थे? Sec x plus tan x plus c. And integration of cosec x क्या था? Log mod of cosec x minus cot x plus c. देखिए कल इसका डेरिवेशन बता दिए थे, पहला वाला का बता दिए थे कैसे आता है, दूसरा वाला का भी बता देते। आप लोग से बोले थे कर लेने के लिए, लेकिन आप लोग किए नहीं। Integration of cot x dx है, इसका इंटीग्रेट हमको करना है, ठीक है। सबसे पहले क्या बताए थे? कॉट को ब्रेक करिए। कॉट को क्या लिख सकते हैं? कॉस बटा साइन लिख सकते हैं ना, cos x by sine x, cos x by sine x. कोई दिक्कत? कल हम लोग जो मेथड पढ़े थे सब्सटीट्यूशन मेथड पढ़े थे। आप लोग को बताए थे कि जो 7.2 वाला एक्सरसाइज है वो सब्सटीट्यूशन, सब लोग का एक ही बार कॉल आता है क्या?
कल सब्सटीट्यूशन मेथड क्या बताए थे कि वहाँ सब्सटीट्यूट करना है जहाँ पर एक फ़ंक्शन और उसका डेरिवेटिव मौजूद है। क्या आपको यहाँ पर फ़ंक्शन और उसका डेरिवेटिव मौजूद दिख रहा है? बताइए। एक ये साइन एक्स है, साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है? Cos x है कि नहीं है? तो कल यही बताए थे कि जिस फ़ंक्शन का डेरिवेटिव मौजूद है उस फ़ंक्शन को मान लीजिए टी, तो हम क्या मान लेते हैं? लेट साइन एक्स बराबर क्या मान लेते हैं? टी। साइन एक्स को क्या मान लेते हैं? लेट साइन एक्स बराबर टी मान लेते हैं। तो पहला तो सब्स्टिट्यूट यही करना है, कल बताए थे पूरा सब्स्टिट्यूशन मेथड, देख लीजिएगा जिन लोगों को ये होगा साइन। अब इसके बाद क्या करते थे? डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू किसके? अच्छा, जो यहाँ रहता है उसी के रिस्पेक्ट में किया जाता है, एक्स के रिस्पेक्ट में। तो साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है? कॉस एक्स। और टी का डिफरेंशिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में क्या होगा? dt by d x. अब यहाँ पर करेंगे तो कितना होगा? कॉस एक्स डी एक्स बराबर कितना आ जाएगा? dt। देखिए बताए थे सब्स्टिट्यूशन में ना, एक जगह यहाँ पर सब्स्टिट्यूट करना है, एक यहाँ पर सब्स्टिट्यूट करना है, दो जगह करना होता था ना। अब चलिए करते हैं तो क्या हो जाएगा? कॉस एक्स डी एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा? dt। And one upon sine x, sine x का वैल्यू कितना है? टी, यही बताए थे। अब बताइए वन बाई टी का इंटीग्रेशन कितना होता था? लॉग टी प्लस क्या होगा? सी। अब देखिए टी बताए थे कि टी तो अपने से माने हैं ना, तो टी का वैल्यू भी रखना होता है, तो कितना हो जाएगा? Log mod of sine x plus c. ठीक है, सब्स्टिट्यूशन मेथड दूसरा वाला चैप्टर पूरा सब्स्टिट्यूशन है। कब सब्स्टिट्यूट करेंगे ये प्रॉपर बताए थे कल के पार्ट में, यही बताए थे ना कि सब्स्टिट्यूट कहाँ पर करते हैं, जहाँ पर एक फ़ंक्शन उसका डेरिवेटिव हो या कोई लीनियर फ़ंक्शन किसी के अंदर हो, ठीक है, वहाँ पर हम लोग जो है सब्स्टिट्यूशन मेथड का यूज़ करते थे। ठीक है, जैसे ये फ़ंक्शन है और इसका डिफरेंशिएशन ये है, इसलिए यहाँ पर हम सब उस फ़ंक्शन को टी मान के यहाँ पर कर लिए। सब्स्टिट्यूशन में बताए थे कि दो जगह सब्स्टिट्यूट करना होता है, एक जो माने हैं वो और इसके बाद उसके बेसिस पे जो रिज़ल्ट आ रहा है उसको सब्स्टिट्यूट करना होता है। दो जगह सब्स्टिट्यूट करते थे साइन एक्स को और यहाँ पर। तो ये दूसरा वाला फॉर्मूला का डेरिवेशन हो गया। तीसरा वाला क्या है, कौन सा इंटीग्रेशन है? दूसरा वाला कहा गया ना, यानी कॉट एक्स डीएक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा? Log mod of sine x plus, आ गया कि नहीं आ गया? तीसरा वाला क्या है? Integration of sec x dx, इसका कैसे होगा चलिए इसको बता देते हैं अगले पेज में। Integration of sec x dx, sec x dx। अब देखिए इसका integration of sec x dx करना है, कैसे करेंगे, ठीक है, कैसे करें इसको इंटीग्रेट, जो फार्मूला अभी बताए हैं उस पे लाना है। क्या फार्मूला है? Log of sec x plus tan x plus c है। अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे कि ऊपर नीचे sec x plus tan x ले मल्टीप्लाई। अब आप लोग ये बोल रहे होंगे कि ये कैसे पता चला कि sec x plus tan x ले मल्टीप्लाई हम लोग को करना और डिवाइड करना है, सवाल यही होगा। देखिए कुछ होता है ना मैथमेटिकल रिसर्च होते हैं, और ये रिसर्च कोई हम नहीं किए हैं, ठीक है, जो भी यहाँ पर जो किए होंगे, ठीक है, जो भी डिराइव किए होंगे फार्मूला, उसी रिसर्च का क्या कर रहे हैं हम लोग, फॉलो कर रहे हैं। तो कुछ ऐसे चीज होते हैं कि जो कि ऑलरेडी इस प्रोसेस से किया गया है, वो हमने किसी और से सीखे और फिर हम जो है आप लोगों को बता रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ ऐसे जो डेरिवेशन होते हैं जहाँ पर कुछ काम करना होता है, वो काम जो होते हैं फिक्स्ड होते हैं, ठीक है ना। यानी क्या करेंगे, ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई करना होगा, sec x plus tan x ले ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लिए। अब बताइए मल्टीप्लाई करने के बाद अब इस वाले सेक को मल्टीप्लाई करिए तो कितना हो जाएगा, sec square plus sec x into tan x divided by कितना हो जाएगा, sec x plus tan x और होल डी एक्स। यही है। क्या यहाँ पर कोई फंक्शन और उसका डिफरेंशिएशन आपको लग रहा है? ये आप फंक्शन देखिए नीचे वाला, इसका डिफरेंशिएशन ऊपर है कि नहीं है, कैसे है देख लीजिए। सेक का डिफरेंशिएशन सेक इंटू टेन होता है और टेन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, सेक एक्स, है कि नहीं है। तो जब एक फंक्शन और उसका डिफरेंशिएशन मौजूद होता है तो जिस फंक्शन को हम लोग क्या कर लेते हैं, सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज कर लेते हैं, करते हैं ना, कल तो यही बताए थे। तो आपको अब क्या करना है कि let sec x plus tan x क्या मान लेंगे, टी मान लेंगे। अब डिफरेंशिएट करेंगे किस, जो यहाँ पर जी ये एक्स लिखा है ना तो उसी के रिस्पेक्ट में किया जाता है, differentiate with respect to x. अब सेक एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होता है, sec x into tan x, और टेन एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होता है, क्या होता है, sec square x, sec square x और इक्वल टू टी का डिफरेंशिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में क्या होगा, dt by D x, यही होगा ना। देखिए टी का डिफरेंशिएशन टी के रिस्पेक्ट में होता तब तो वन होता, लेकिन एक्स के रिस्पेक्ट में है तो क्या होगा, dt by D x आ जाएगा। अब इसको इधर मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो sec x into Tan x plus sec square x dx बराबर क्या आ जाएगा? dt। सब्स्टिट्यूशन में क्या बताए थे कि एक तो ये वाला वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना होता है और एक यहां पर सब्स्टिट्यूट करना होता है, यही बताए थे ना। Sec x plus tan x किसके बराबर है, तो नीचे में t लिख दिए। Sec square x plus sec x into tan x dx किसके बराबर है? dt। यानी कि integration of one by t d t, one by t का इंटीग्रेशन क्या होता है? लॉग टी प्लस सी, यही होता है। टी क्या माने हैं, तो लॉग ऑफ कितना हो जाएगा? Sec x plus tan x plus c. हाँ क्लियर हुआ? यही होता है ना, ये, ये यही ना फॉर्मूला हम लोग को डिराइव करना था, देख लीजिए। Log of sec x plus log of sec x plus tan x plus c. Integration of cosec x क्या होता है? Log of cosec minus cot x. अब इसमें ऊपर नीचे क्या मल्टीप्लाई करने की जरूरत पड़ेगी, ये वाला टर्म करिए, बनाइए खुद से, देखिए प्रूव करना है ना, यानी इंटीग्रेशन ऑफ कॉसेक एक्स बताना है कैसे आया है, ठीक है। इंटीग्रेशन ऑफ कॉसेक एक्स जो फॉर्मूला होता है वो log of cos x minus cot x plus c होता है, तो ये फॉर्मूला आपको डिराइव करना है, ठीक है। कॉस क्या फॉर्मूला होता है? Log of cosec x minus cot x, तो ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई करने की जरूरत पड़ेगी? Cosec x minus cot x से। तो integration of cosec x into cosec x minus cot x divided by cosec x minus cot x dx, यही होगा। अब क्या कर लेते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं। कॉसेक इंटू कॉसेक क्या हो जाएगा? कॉसेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा minus cosec x into cot x divided by यहां पर कितना हो जाएगा? Cosec x minus cot x.
यही होगा ना? यहाँ तक किसी को दिक्कत? क्या आपको नजर आ रहा है कि एक फंक्शन और उसका डिफरेंशिएशन मौजूद है? इस फंक्शन का डिफरेंशिएशन ऊपर है कि नहीं है? देखिए कैसे है, यहाँ पर समझिए। कॉसेक एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है? कॉसेक एक्स इंटू माइनस होता है ना, तो माइनस कॉसेक एक्स इंटू क्या होता है? कॉट एक्स। और कॉट का डिफरेंशिएशन माइनस कॉसेक स्क्वायर। अब यहाँ पर माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस, क्योंकि कॉट एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है? माइनस कॉसेक स्क्वायर, और माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस। अब बताइए क्या यही चीज ऊपर लिखा है कि नहीं लिखा हुआ है? यही चीज ना ऊपर लिखा हुआ है, तो क्या इस फंक्शन का डिफरेंशिएशन ऊपर मौजूद है कि नहीं मौजूद है? है। तो अब मौजूद जब किसी भी फंक्शन और उसका डिफरेंशिएशन मौजूद है तो कौन सा मेथड यूज करते हैं? सब्स्टिट्यूशन मेथड। तो यहाँ पर हम लोग क्या कर लेंगे, let cosec x minus cot x किसके बराबर मान लेंगे? टी के बराबर। अब कॉसेक का डिफरेंशिएशन क्या होता है? Minus cosec x into cot x, और कॉट का माइनस होता है लेकिन माइनस माइनस क्या हो जाएगा? Plus. Cosec square x equal to d t by d x. Cosec square x minus cosec x into cot x, इसको अरेंज वे में लिख लेते हैं, is equal to d t by d x. अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो cosec square x minus cosec x into cos x d x is equal to d t. तो cosec square x minus cosec x into cot x d x बराबर डी टी। तो यहाँ से करेंगे तो कॉसेक स्क्वायर एक्स, देखिए सब्स्टिट्यूशन में दो जगह सब्स्टिट्यूट करते हैं, एक जो माने हैं वो और यहाँ पे। अब ये बताइए यहाँ पर क्या आया है, cosec square x minus cosec x into cot x d x किसके बराबर हो जाएगा? डी टी। और cosec x minus cot x को क्या है? टी है। अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आ जाए, log of t plus c. अब फाइनल में सब्स्टिट्यूट कर देंगे, टी को क्या माने है, cosec x minus minus cot x plus c, यही होगा ना। तो यानी कि चारों फार्मूला का डेरिवेशन आप लोग को बता दिए, ठीक है।
हाँ, टेन एक्स का क्या होता है, कॉट एक्स का क्या होता है, टेन एक्स का minus log sec x plus c होता है, log sec x plus c होता है या minus log cos x plus c होता है। कॉट एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, log of mod of sine x plus c होता है। सेक एक्स का क्या होता है, log of tan x plus c, और कॉसेक एक्स का क्या होता है, cos x minus cot x plus c होता है। तो ये चार फॉर्मूला जो है हम लोग ध्यान रखेंगे। कोई दिक्कत इसमें? किसी को दिक्कत है तो बताइए, किसी को दिक्कत है? हाँ, किसी को दिक्कत है? एक इंटीग्रेशन करिए तो, इंटीग्रेशन ऑफ सब्स्टिट्यूशन पे ही चल रहे हैं, sine two x into cos two x d x, integration of under root of sine two x into cos two x d x. नहीं, वो बाहर है। देखिए सब्स्टिट्यूशन मेथड कहाँ आप लोग को बताए थे ना, मेन क्या है, एक तो जो स्टैंडर्ड फार्मूला पे जो हम लोग सीधे सीधे आपको जो फार्मूला पर मिल जाए क्वेश्चन, वो तो आपको पता ही चल जाएगा, जो सीधे फार्मूला पर दिया है कि इसका इंटीग्रेशन ये होता है, इसका इंटीग्रेशन ये होता है। इसके बाद दूसरा आप लोग को बताए थे कि आपको यूज करना है substitution method. Substitution method use करना है, लेकिन सब्स्टिट्यूशन मेथड कहाँ यूज करते हैं, जहां पर एक फंक्शन और उसका डिफरेंशिएशन मौजूद है वहां पर करते हैं। इसके बाद बताए थे कि एक पार्शियल फ्रैक्शन होता है जो कि 7.5 एक्सरसाइज में करना है, और एक बाय पार्ट से करते हैं 7.6 एक्सरसाइज में करना है, ठीक है। और जो बाकी के जो इंटरमीडिएट चैप्टर हैं उसको कुछ अलग मतलब मेथड से करेंगे, ठीक है, उसमें कोई स्पेसिफाई नहीं है कि आपको किस मेथड से करने हैं। अब यहां पर जो सब्स्टिट्यूशन मेथड है ये कब यूज करते हैं, जब एक फंक्शन उसका डिफरेंशिएशन मौजूद है, जो कुछ 7.2 एक्सरसाइज में जो अभी हम लोग कर रहे हैं। बताइए कि कोई फंक्शन और उसका डिफरेंशिएशन नजर आ रहा है। आप कांस्टेंट टर्म को भूल जाइए, कांस्टेंट टर्म को अपने अकॉर्डिंग मल्टीप्लाई डिवाइड कर लिया जाता है, ठीक है ना। क्लियर हुआ? क्या इसमें कोई फंक्शन और उसका डिफरेंशिएशन नजर आ रहा है? नहीं आ रहा है। साइन टू एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, होता है कि नहीं? कॉस टू एक्स है कि नहीं? बताए थे ना कि कांस्टेंट टर्म से आपको नहीं गड़बड़ाना है, कांस्टेंट टर्म तो अपने अकॉर्डिंग मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेते हैं, वेरिएबल को भले ही नहीं करेंगे लेकिन कांस्टेंट टर्म को तो कर लेंगे ना, तो उससे आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। क्या साइन टू एक्स का डिफरेंशिएशन है कि नहीं है? तो यहां पर सब्स्टिट्यूशन यूज करेंगे। तो हम लोग ये करेंगे कि लेट साइन टू एक्स को क्या मान लेते हैं, टी मान लेते हैं, ठीक है। Differentiate with respect to x, sine two x का डिफरेंशिएशन कॉस टू एक्स और टू एक्स का डिफरेंशिएशन टू, और टी का डिफरेंशिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में dt by dx. अब ये बताइए कि यहां से Two cos two x d x बराबर कितना आ जाएगा? dt। तो cos two x d x किसके बराबर आ जाएगा? dt by two ठीक है? अब यहाँ पर देख लीजिए under root of sine two x बताए थे कि सब्स्टिट्यूशन में एक तो यहाँ पर और एक यहाँ पर आपको सब्सटीट्यूट करना होता है। साइन टू एक्स का वैल्यू कितने माने हैं? टी। तो अंडर रूट ऑफ़ कितना आ जाएगा? टी। और cos two x d x कितना आ जाएगा? dt by two. तो dt by two. अच्छा रूट टू को लिख सकते हैं टी पर पावर वन बाई टू लिख सकते हैं, और ये वन बाई टू है, इसको इंटीग्रेशन से बाहर कर लेते हैं क्योंकि कांस्टेंट टर्म है। अब ये बताइए, ये कौन सा फार्मूला बन गया जो स्टैंडर्ड शुरू वाला फार्मूला, ये वाला बन रहा है ना, x पर power n plus one divided by, यही वाला फार्मूला बन रहा है कि नहीं बन रहा है? यहाँ पर n के जगह पर क्या है, वन बाई टू है, तो वन बाई टू तो बाहर है, उसको तो मल्टीप्लाई होगा ही। अब बताइए इस वाले फार्मूला पे आ रहे हैं तो t पर पावर कितना आ जाएगा, one by two plus one divided by one by two plus one. ठीक है, कोई दिक्कत? हाँ, किसी को दिक्कत है तो बताइए, कल का क्लास आप लोग देख लीजिएगा। वन बाई टू प्लस क्या आ जाएगा, सी। तो one by two into T पर पावर कितना आ जाएगा, three by two divided by कितना आ जाएगा, three by two plus c. देखिए ये और ये तो कट जाएगा ना, तो टी पर power three by two by three plus क्या आ जाएगा, सी। लेकिन ये आंसर नहीं होगा, टी को रिप्लेस भी तो करना होगा ना। टी का वैल्यू आप लोग कितना आने, sine two x, sine two x, sine two x पर power three by two divide by three plus c. ये होगा कि नहीं होगा? क्लियर हुआ? तो सब्स्टिट्यूशन मेथड एक और कर लीजिए question, x divided by e पर power x square d x, x divided by e पर power x square d x. किस फंक्शन का डिफरेंशिएशन मौजूद है? कांस्टेंट टर्म से आपको नहीं हड़बड़ाना है, बताए थे ना। एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, तो क्या है कि नहीं है, एक्स तो है ना, तो एक्स स्क्वायर को मानेंगे यहाँ पर जिसका डिफरेंशिएशन मौजूद है। हाँ, ई को वैसे ही रखेंगे, ठीक है, जिसका डिफरेंशिएशन मौजूद है उसका मानेंगे, ठीक।
अब यहाँ पर एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन मौजूद है ना, तो हम लोग करेंगे लेट एक्स स्क्वायर को क्या मान लेते हैं, टी। अब डिफरेंशिएट करते हैं, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन और टी का एक्स के रिस्पेक्ट में dt by D x. अब बताइए टू एक्स डी एक्स किसके बराबर आ जाएगा, dt। तो एक्स डी एक्स किसके बराबर आ जाएगा, एक्स डी एक्स किसके बराबर हो जाएगा, dt बाई टू। अब इंटीग्रेशन में अब सब्स्टिट्यूट कर लेते हैं, एक्स डी एक्स के जगह पर क्या रख लें, dt by two, one upon. अब यहाँ पर बताइए क्या रखें, ई पर पावर एक्स स्क्वायर का वैल्यू क्या माने हैं, टी। तो क्या आ गया, integration of one by two into e पर पावर टी डी टी, यही आया ना। अब वन बाई टू को तो बाहर कर लेंगे, integration of one by e पर पावर क्या आ जाएगा, t d t. One by two integration of e पर पावर कितना आ जाएगा, ऊपर जाएगा तो माइनस टी डी टी, होगा कि नहीं होगा? क्लियर हुआ? कोई दिक्कत? आप चाहें तो ये भी काम कर सकते थे कि, अ, जैसे यहाँ पर ये ध्यान दीजिए, ई पर पावर माइनस टी है, इसका कल आप लोग को बताए थे इंटीग्रेशन कैसे करना है, ठीक है। इसके बारे में अभी हम बात भी करेंगे कि थोड़ा आसानी से कैसे करेंगे। जब भी आपको कभी भी ये लीनियर है, आप ये बताइए ई पर पावर टी का डिफरेंशिएशन तो मालूम है ना क्या होता है, वही होता है डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन दोनों वही होता है, ई पर पावर टी का ई पर पावर टी होता है, ठीक है। लेकिन कल याद है आप लोग को बताए थे, थोड़ा सा बताए थे आप लोग को लास्ट में कि जैसे हमको integration of sine m x करना है, याद है, साइन एम एक्स का इंटीग्रेशन हमको करना है, तो हम क्या बताए थे, यहाँ पर साइन के अंदर ये लीनियर है कि नहीं है, लीनियर, इसका पूरा प्रॉपर बताए थे, ठीक है। आप देख लीजिएगा यदि इसका प्रॉपर बताए थे, ठीक है। साइन का इंटीग्रेशन क्या होता है, यदि इसके अंदर ये लीनियर है, हम लोग साइन एक्स का तो जानते हैं ना, साइन एक्स का क्या होता है, माइनस कॉस एक्स। अब यहाँ पर साइन एक्स, एक्स तो लीनियर हो गया, तो क्या ये भी लीनियर है कि नहीं है, कैसे जानेंगे कि लीनियर है? देखिए यहाँ पर एक्स है ना, एक्स का पावर कितना है, वन है, तो लीनियर होगा। देखिए एम जो होता है ना कैलकुलस में A B C D P Q R S alpha beta सब कांस्टेंट टर्म होते हैं। क्लियर हुआ? तो एम यहाँ पर क्या है, देखिए कौन जानेंगे कि वेरिएबल कौन सा कांस्टेंट होगा, कैसे जानेंगे? यहाँ पर किसके रिस्पेक्ट में किया जा रहा है, तो एक्स यहाँ पर वेरिएबल होगा, बाकी सब क्या होगा, कांस्टेंट। तो एम क्या है, कांस्टेंट है। अब बताइए कांस्टेंट इनटू एक्स, एक्स का पावर क्या है, वन है, तो यहाँ पर लीनियर हुआ कि नहीं हुआ? तो यदि लीनियर है ना तो आप जैसे पहले फार्मूला जो स्टैंडर्ड जानते थे वैसे ही करना है, यानी कि साइन एम एक्स है तो साइन का इंटीग्रेशन क्या होता है बताइए, माइनस कॉस, तो यहाँ पर क्या लिख लेना है, माइनस कॉस एम एक्स, और क्या बताए थे, डिवाइडेड बाई, इसका डिफरेंशिएशन नीचे लिखना होता है, एम एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होगा, एम, और लास्ट में क्या कर लेना है, सी, सेम काम वही करना है। वन बाई टू बताइए, ई पर पावर माइनस टी का क्या होगा, ई पर पावर टी का क्या होता है, ई पर पावर टी होता है, तो यहाँ भी ई पर पावर कितना हो जाएगा, माइनस टी, और माइनस टी का डिफरेंशिएशन नीचे लिखना है, माइनस टी का डिफरेंशिएशन टी के रिस्पेक्ट में क्या होगा, माइनस वन, तो माइनस वन, तो माइनस वन है तो माइनस लगा देते हैं, और प्लस क्या हो जाएगा, सी। इस पर हम बात करेंगे, जो अभी ये वाला जो है इस पर हम लोग अभी करेंगे बात, ठीक है, प्रॉपर इस पर हम क्वेश्चंस भी करेंगे और भी एग्जांपल्स लेंगे, सारा फार्मूला को भी लिखवा देंगे इस पे। माइनस वन बाई टू ई पर पावर माइनस टी का वैल्यू हम लोग क्या माने हैं, क्या माने हैं, एक्स स्क्वायर प्लस सी, तो माइनस वन बाई टू, अब चाहे तो आप इसको नीचे भी लिख सकते हैं, ई पर पावर माइनस एक्स स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, one upon x square plus c, होगा कि नहीं होगा, तो माइनस वन बाई टू ई पर पावर एक्स स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, यही होगा ना, कोई दिक्कत? और कुछ इंपॉर्टेंट कुछ अलग अलग और क्वेश्चंस करा रहे तो सारा क्वेश्चंस जो है डिफरेंट लेंगे, ठीक है ना, एक ही जैसा सब नहीं लेंगे। अब integration of sine cube x into cos square x d x है, इसका इंटीग्रेट हमको करना है, एक बार ट्राई करिए सब लोग, फिर इसके बाद बताते हैं क्या करना है इसको।
सबसे पहले आप ये बताइए, क्या यहाँ पर कोई फंक्शन और उसका डिफरेंशिएशन नजर आ रहा है? साइन और कॉस दोनों मौजूद है, तो कहीं ना कहीं सब्स्टिट्यूशन मेथड हम यूज करने वाले हैं, लेकिन किसको माने और कैसे करें? तो देखिए एक चीज आप यहाँ पर ठीक है साइन को मान लेंगे आप, चलिए देखिए मान लेते हैं कि लेट साइन एक्स बराबर क्या कर लेते हैं, टी मान लेते हैं। तो फिर क्या करेंगे, कॉस एक्स डी एक्स बराबर क्या हो जाएगा, डायरेक्ट लिख दें या चलिए कॉस एक्स बराबर क्या आ जाएगा, डी टी बाई डी। अब हमको ये बताइए कि ठीक है ये तो कर लिया है काम कि अब ये साइन एक्स है तो साइन एक्स को टी माने हैं तो क्या आ गया, टी क्यूब, ठीक है। अब कॉस एक्स डी एक्स किसके बराबर आ जाएगा, डी टी। अब इसको लिखना है तो कैसे लिखेंगे, cos x into cos x d x ऐसे लिखेंगे। कॉस एक्स डी एक्स को क्या लिखेंगे फिर, डी टी। तो t cube into cos x into cos x d x है, इसको डी टी, ठीक है, कोई दिक्कत। फिर कॉस एक्स को, क्योंकि ये किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है तो इसको रिप्लेस करना पड़ेगा ना ये, क्योंकि सारी चीज टी के फॉर्म में हो रहा है तो इसको भी टी के फॉर्म में लिखना होगा। अब ये बताइए यहां से यदि टी के फॉर्म में लिखेंगे तो आप ये बताइए कॉस एक्स बराबर क्या होगा, वो तो ठीक है, cos square x plus sine square x किसके बराबर होता है, वन के बराबर। तो कॉस स्क्वायर एक्स किसके बराबर आ जाएगा, तो कॉस एक्स बराबर क्या आ जाएगा, क्योंकि इसको टी के फॉर्म में लिखना है ना, जो ये एक्स्ट्रा कॉस एक्स बच गया है, तो वन माइनस क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर एक्स। तो under root of one minus कितना हो जाएगा, साइन एक्स क्या माने हैं टी, वन माइनस क्या आ जाएगा। फिर यहां पर क्या लिखेंगे, under root of one minus t square, और ज्यादा कैलकुलेटिव होगा, नहीं होगा कैलकुलेटिव, तो फिर करें कैसे बताइए, इसको कैसे करें, हाँ कैसे करें। देखिए एक एक चीज आप लोग को बता रहे हैं कि जैसे पावर यहां पर एक ऑड है, एक का पावर क्या है, इवन। इसका डायरेक्ट फॉर्मूला भी होता है जिस sine x into cos x होता है जब पावर ऑड इवन के केस में, लेकिन हम वहां पर वो सब नहीं यूज करेंगे, ठीक है, आर डी शर्मा में आपका मिल जाएगा, लेकिन हम वहां पर ये सब नहीं करेंगे, सिंपल करेंगे क्या, बस आपको एक ट्रिक बता रहे हैं, जिसका पावर ऑड है, किसका पावर ऑड है, साइन, उसको स्प्लिट कर दीजिए, मतलब कि इवन में बना लीजिए। इवन में बनाइएगा तो कैसे लिखिएगा, साइन एक्स इंटू साइन स्क्वायर एक्स, और यहाँ पर क्या है? Cos square x dx. कर लिया, इवन में आपको रखना है। अब आपको करना क्या है कि कॉस को आप क्या मान लीजिए? टी, क्योंकि कॉस का डिफरेंशिएशन साइन साफ साफ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? वो साइन का डिफरेंशिएशन भी था लेकिन वहाँ से काम हम लोग को नहीं हो रहा था, ठीक है। तो किसको मान लेंगे? कॉस को। तो लेट कॉस एक्स बराबर क्या मान लेते हैं? कॉस एक्स को क्या मान लेते हैं? टी मान लेते हैं। किसी को दिक्कत? अब कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है? इधर ध्यान दीजिए, minus sine x, minus sine x बराबर क्या हो जाएगा? dt by minus sine x dx बराबर क्या हो जाएगा? dt। Sine x dx किसके बराबर आ जाएगा? माइनस dt के बराबर आ जाएगा। तो साइन एक्स dx की जगह पर क्या लिख लेंगे? Sine x into D x की जगह पर क्या लिख लेंगे? माइनस dt। माइनस को बाहर रख लेते हैं, यहाँ पर dt लिख दी, ठीक है। ये तो हो गया ना। कॉस एक्स को क्या माने हैं? यहाँ पर क्या है? तो क्या हो जाएगा? टी स्क्वायर हो गया। साइन स्क्वायर एक्स को लिख सकते हैं ना one minus cos square x. हाँ, one minus cos x t है तो वन माइनस क्या हो जाएगा? टी स्क्वायर। और साइन एक्स डी एक्स को तो पहले ही लिख दिए थे। कॉस स्क्वायर एक्स के जगह पर t square, sine square x को लिख सकते हैं one minus cos square x, तो वन माइनस टी स्क्वायर हो गया। और साइन एक्स और डी एक्स जो बच गया था उसके जगह पर क्या लिख लिए? माइनस डी टी। देखिए सबसे पहले क्या बताए थे कि जब भी साइन और कॉस प्रोडक्ट में हो, ठीक है, अब सब्स्टिट्यूशन मेथड तो यूज करेंगे क्योंकि एक फंक्शन का डिफरेंशिएशन वहाँ मौजूद है, लेकिन सीधे सीधे नहीं मौजूद है। आप यहाँ पर स्क्वायर और क्यूब ऐसे करके है, है कि नहीं है? तो जब भी एक स्क्वायर और एक क्यूब है, एक का पावर ऑड, एक का पावर क्या है? इवन है, तो जो ऑड वाले को ब्रेक कर लीजिए, इवन के फॉर्म में चेंज कर लीजिए। ब्रेक करेंगे तो इसको साइन एक्स और साइन स्क्वायर एक्स कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, जिसका डिग्री इवन था ना उसको नहीं मानेंगे टी, जिस, इस, जैसे साइन क्यूब एक्स है उसको नहीं मानेंगे, ऑड वाले को नहीं मानेंगे, जिसका डिग्री इवन होगा उसको मानेंगे। तो किसको मान लेंगे? कॉस एक्स का। पहले हम लोग मान कर देखे थे, डिफिकल्ट हो रहा था कि नहीं हो रहा था, तो किसको मानेंगे? जिसका डिग्री इवन था। किसका डिग्री इवन था? कॉस का। तो कॉस एक्स को क्या मान लेंगे? टी। अब डिफरेंशिएशन करेंगे, माइनस साइन एक्स होता है, टी का डिफरेंशिएशन क्या होगा? D T by d x, minus sine x d x बराबर डी टी होगा, साइन एक्स डी एक्स जो होगा माइनस उधर भेजेंगे तो क्या बन जाएगा? माइनस डी टी। तो ये साइन एक्स और ये डी एक्स सब तो मल्टीप्लाई में ही है ना, तो sine x into d x के जगह पर क्या यूज कर लेंगे? माइनस डी टी, माइनस को बाहर कर लिए।
कॉस स्क्वायर एक्स के जगह पर क्या होगा? T square. Sine square x को क्या लिख सकते हैं? वन माइनस कॉस स्क्वायर, तो वन माइनस टी स्क्वायर, ठीक है। अब इसके बाद क्या क्या करेंगे अब बताइए। टी स्क्वायर को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कितना होगा वन से? टी स्क्वायर माइनस टी पर पावर फोर, ये डी टी होगा कि नहीं होगा? अब बताए थे ना कि जब भी इंटीग्रेशन में प्लस माइनस है तो अलग अलग करके भी किया जाता है, तो यहां पर माइनस इंटीग्रेशन ऑफ क्या हो जाएगा? टी स्क्वायर डी टी। अच्छा माइनस माइनस क्या होता है? तो प्लस इंटीग्रेशन ऑफ किसका हो जाएगा? Four d t minus t square का इंटीग्रेशन कितना होता है? टी पर पावर थ्री बाई और प्लस इसका टी पर power five by five plus last में कांस्टेंट टर्म, यही होगा, होगा ना। अब जो भी टी है उसका वैल्यू रिप्लेस कर लीजिए। टी का वैल्यू कितना माने हैं? कॉस ए, ये minus cos cube x by कितना आ जाएगा? थ्री, ये कॉस पर power five x by five और प्लस क्या हो जाएगा? सी। यही होगा ना। किसी को कोई दिक्कत? किसी को दिक्कत है तो बताइए। Cos cube x by minus three, ठीक है। कोई दिक्कत है तो बताइए। हाँ हटाए ना इसको। हाँ चलिए, इसके बाद एक और बढ़िया इंटीग्रेशन आप लोग करिए। Integration of sine x divided by sine of x plus a d x, बताइए क्या होगा। देखिए कल बताए थे ना, जब इंटीग्रेशन ऑफ हम लोग साइन एम एक्स पढ़े थे तो आप लोग को बताए थे ना कि एक तो डायरेक्ट मेथड भी बताए थे, लेकिन इसका स्टार्टिंग बेसिक से कैसे किए थे हम लोग। एम एक्स को टी मान लिए थे, लीनियर वाले को टी मान लिए थे, माने थे कि नहीं माने थे? अब सवाल यह है कि लीनियर फॉर्म नीचे भी है ऊपर भी है, है कि नहीं है? साइन के अंदर एक्स प्लस ए लीनियर है और यहां भी लीनियर है, है ना? तो किसको टी माने? तो देखिए जो ज्यादा जो है ना कॉम्प्लेक्स है उसको टी मानने की कोशिश करिए। कॉम्प्लेक्स एक्स प्लस ए है या एक्स है, उसको टी मान लीजिए, ठीक है। तो लेट एक्स प्लस ए को क्या मान लेते हैं?
टी मान लें, ठीक है। कल बताए थे ना पिछले क्लास में साइन एम एक्स, ऐसे ये एम एक्स लीनियर है तो उसको टी मानेंगे, ये मानकर बेसिक यही किए थे। इसके बाद हम आप लोग को शॉर्ट तरीका बताए थे कैसे करना है, ठीक है ना। तो x प्लस ए को टी मान लेते हैं। अब अगला काम क्या होगा, डिफ्रेंशिएट करना, किसके रिस्पेक्ट में, x के। x का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, a का डिफ्रेंशिएशन जीरो, यानी dt बाई क्या आ जाएगा, dx आ जाएगा। क्लियर हुआ? आप ये बोल सकते हैं कि क्यों यहां पर सब्स्टिट्यूट किए हैं। सब्स्टिट्यूट तो वहां करते हैं जहां किसी फंक्शन का डिफरेंशिएशन मौजूद हो। कल बताए थे ना कि लीनियर का डिफरेंशिएशन जो होता है कांस्टेंट होता है। लीनियर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, कोई भी लीनियर फंक्शन ले लीजिए, जैसे टू एक्स प्लस थ्री है, इसका डिफरेंशिएशन करिएगा तो क्या आएगा, टू आएगा। तो देखिए क्या बताए थे, जैसे मान लेते हैं आप x प्लस वन का डिफरेंशिएशन क्या आएगा, वन आएगा। अब बताइए वन है कि नहीं है, नहीं है, आपको दिख नहीं रहा है, लेकिन वन है कि नहीं है। तो कभी भी लीनियर फंक्शन को इसीलिए उसको सब्स्टिट्यूट किया जाता है क्योंकि उसका डिफरेंशिएशन आपको मौजूद रहता है, क्योंकि कांस्टेंट टर्म आता है लीनियर का डिफरेंशिएशन, आता है कि नहीं। जैसे देखिए टू एक्स प्लस थ्री का डिफरेंशिएशन क्या है, टू है। अब देखिए आप बोल सकते हैं टू कहां पे है, तो देखिए क्या बताते हैं कि कांस्टेंट टर्म से आपको नहीं घबराना है, ठीक है ना। तो आप कांस्टेंट टर्म को अपने अकॉर्डिंग मल्टीप्लाई डिवाइड कर सकते हैं, बस ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसीलिए हम लोग लीनियर को मानते हैं टी। क्लियर हुआ, सब्स्टिट्यूट करते हैं। लेकिन ये भी लीनियर है, ये भी लीनियर है, तो किस लीनियर को टी माने, तो जो ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो। सबसे पहले क्यों सब्स्टिट्यूट करेंगे, क्योंकि लीनियर का डिफरेंशिएशन मौजूद होता है। लीनियर का डिफरेंशिएशन कांस्टेंट होता है और कांस्टेंट को मल्टीप्लाई डिवाइड करके उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये चीज है, क्लियर हुआ। लेकिन किस लीनियर को टी माने आखिर, तो ऊपर नीचे मेरे पास दोनों अवेलेबल है, तो जो कॉम्प्लेक्स है उसको मान लीजिए, एक्स प्लस ए को टी मान लिए। अब यहां पर बताइए dx बराबर क्या आ जाएगा, one into D x, D T के बराबर आएगा ना। अब यहां पर रख लीजिए साइन x प्लस ए को क्या माने हैं, तो नीचे में क्या आ जाएगा, dx बराबर क्या हो जाएगा, सब कुछ t में चेंज हो रहा है, सब कुछ t, तो इसको भी t में चेंज कर लें, x को, साइन को तो साइन ही रखते हैं, x के जगह पर क्या आया जाएगा, यहां से x प्लस ए टी के बराबर है तो x बराबर क्या आ जाएगा, t माइनस ए, यही आएगा ना। तो t माइनस क्या लिख लिए, a, कोई दिक्कत यहां पर बताइए किसी को, साइन x को लिख सकते हैं। अब ओपन कर लीजिए, साइन, साइन का फॉर्मूला याद है, साइन ए माइनस बी क्या होता है, क्या होता है, साइन ए इंटू sine t into क्या हो जाएगा, cos A minus cos t into sine A और डिवाइडेड बाई साइन टी, और यहां पर क्या है आपका dt। अब इसको डिवाइड अलग अलग कर लेते हैं, ब्रेक कर लेते हैं, अलग अलग ब्रेक कर लेना। अब अलग अलग ब्रेक करेंगे तो क्या लिख सकते हैं, sine t into cos A sine t minus cos t into sine A by sine t d t. Sine t से साइन टी कैंसिल हो गया, कॉस ए बचा। अच्छा तो माइनस में है तो अलग अलग इंटीग्रेट कर लेते हैं, cos A d t minus integration of, देखिए कॉस टी बटा साइन टी क्या होता है, कॉट टी, तो कॉट टी इंटू कितना हो जाएगा, साइन ए डी टी, यही होगा ना। अब बताइए कॉस ए का इंटीग्रेशन हाँ माइनस होता है इंटीग्रेशन कॉस, तो यहां पर लिख दे साइन ए, हाँ ठीक है। तो ये बाकी यदि किसी के यदि ये टी का फंक्शन नहीं है ना तो ये कांस्टेंट की तरह ट्रीट हो, ठीक है, यानी कॉस ए को बाहर रख सकते हैं, कांस्टेंट को तो बाहर रखा जाता है ना इंटीग्रेशन में, ध्यान रखिएगा, ठीक है। कॉस ए इंटीग्रेशन किसका आ जाएगा, सिर्फ dt का, माइनस, अच्छा यहां पर कांस्टेंट कौन सा टर्म हो जाएगा, साइन ए, तो साइन ए को बाहर कर लेना, इंटू इंटीग्रेशन ऑफ किसका हो जाएगा, कॉट टी डी टी। अब यहां पर कॉस ए डी टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, टी होता है, हाँ t minus sine A cot t का इंटीग्रेशन अभी बताए थे, वही डिराइव शुरू में कर रहे हैं, कितना होता है, लॉग ऑफ साइन, लास्ट में हम लोग जोड़ देते हैं, यही होता है, यही होगा ना, कोई दिक्कत है यहां पे बताइए, किसी को दिक्कत है तो? हाँ इधर कर लेते हैं, चलिए यहीं पर लिख लेते हैं, ठीक है। अब अब बताइए क्या होगा, अब इसको तो रिप्लेस भी तो करना है टी को, cos A into t को क्या माने हैं, तो cos A into x plus a minus sine A into log log sine t के जगह पर क्या है, x प्लस ए और लास्ट में कांस्टेंट। अच्छा ये क्लियर हुआ। अब इस, इसको पहले लिख लेते हैं। क्यों लिख लेते हैं पहले? बहुत सारे लोग ये समझेंगे कि ए के साथ मल्टीप्लाई है, एंगल के साथ मल्टीप्लाई है, एंगल के साथ तो वो नहीं ना है, इसीलिए उसको थोड़ा सा ऐसे लिख लेते हैं, x plus a cos A minus यहां पर कितना हो जाएगा, sine A into log of कितना हो जाएगा, sine x plus a plus c, ये आपका इंटीग्रेशन हो जाएगा। ठीक है, तो क्या हम सीखे कि लीनियर को टी मान लेना है, यही होगा ना, कोई दिक्कत किसी को है दिक्कत तो बताइए। एक बढ़िया क्वेश्चन है, इसको कर लीजिए, ठीक है। हाँ, integration of one by one plus tan x, बताइए, सोचिए इसका इंटीग्रेशन क्या होगा। हाँ ट्राई करिए, हम्म करिए इसको, वन बाई इंटीग्रेशन होगा डायरेक्ट। टेन एक्स को sine x by cos x लिखिए, स्क्वायर में होता।
बताइए। सबसे पहले क्या कर लेंगे कि टेन एक्स को चेंज कर लेते हैं, वन बाई वन प्लस क्या लिख लेते हैं, sine x by cos x d x लिख सकते हैं ना। वन बाई एलसीएम यहां पर लेंगे तो कितना आ जाएगा, कॉस एक्स, कितना आ जाएगा, cos x plus sine x d x. ये ऊपर में कॉस एक्स चल जाएगा, नीचे में कितना आ जाएगा, cos x plus sine x d x. ठीक है, क्लियर हुआ। अब हमको ये बताइए, <coughs> क्या बोल रहे हैं, बोलिए। ऐसे कटता है, मल्टीप्लाई में है क्या कि कट जाएगा? हाँ, तो फिर तो वही आ जाएगा, अलग अलग करिएगा तो वापस तो वही आ जाएगा। अब देखिए यहां पर एक चीज ध्यान दीजिए कि इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है, इधर बताइए, cos x plus sin x का डिफरेंशिएशन क्या होता है? आप ऐसे बताइए ना, उल्टा यदि दिक्कत हो रहा है तो sin x plus cos x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, cos x minus sin x होता है। क्लियर हुआ? अब देखिए थोड़ा सा यहां पर ध्यान दीजिए कि करना क्या है, कि आपको करना क्या है कि ऊपर क्रिएट यही करना है, cos x minus sin x।
कैसे करेंगे? यदि आप लिखिएगा भाई इसको, कॉस एक्स तो पहले से ऑलरेडी मौजूद है, माइनस साइन एक्स करना पड़ेगा और फिर क्या करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ से कुछ फायदा उतना होने वाला नहीं है। अब देखिए आपको सिंपल सा तरीका बताते हैं क्या करना है। देखिए कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जहाँ पर आपको ये मालूम होना चाहिए कि ये चीज करना है, ठीक है ना, जिसमें से ये क्वेश्चन ये है, ठीक है। आपको ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, ये मालूम होना चाहिए क्या करना है, ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई। यही फॉर्म लाने के लिए कर रहे हैं ऐसा काम, ठीक है। ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर में क्या बन जाएगा, टू कॉस एक्स, और नीचे में यहाँ पर वन बाई टू। अब cos x plus sine x d x. अब cos x plus sine x का डिफरेंशिएशन ये था कि नहीं था, यही चीज ऊपर क्रिएट करना है। देखिए कैसे करते हैं, one by two, two cos x को कैसे लिखेंगे, कॉस एक्स प्लस क्या बताया था, इसका डिफरेंशिएशन के फॉर्म में लिखना है ना, तो कॉस एक्स प्लस क्या लिख सकते हैं, साइन एक्स और plus cos x minus sine x. क्या कोई चेंज नजर आ रहा है? देखिए यहां पर टू कॉस एक्स था कि नहीं था, यहां पर क्या लिखा गया है, ऊपर में अभी भी टू कॉस एक्स ही है। देखिए minus sine x plus sine x cut जाएगा कि नहीं कट जाएगा, तो cos x plus cos x क्या बच गया, टू कॉस एक्स हो गया। और जो चाहिए हमको कि cos x minus sine x वाला फॉर्म चाहिए वो तो मिल ही गया ना, मिल गया कि नहीं मिल गया। तो अब यहां पर कर लेंगे one by two integration of cos x plus sine x plus cos x minus sine x divided by cos x plus sine x dx. One by two. अब इसको अलग अलग कर लेते हैं, इसको इससे डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा बताइए, cos x plus sine x divided by cos x plus sine x plus cos x minus sine x divided by, इस चैप्टर का सबसे बढ़िया क्वेश्चन यही था, cos x plus sine x, ठीक है, dx वन बाई टू। बताइए ये और ये तो कट जाएगा, कट जाएगा ना, तो क्या आ जाएगा one dx plus integration of Cos x minus sin x divided by cos x plus sin x dx. यहां तक क्लियर है? अब बताइए इसके बाद क्या करें? अब सब्स्टिट्यूशन मेथड का जरूरत पड़ेगा, उसी के लिए जो है हम लोग ये सब काम कर रहे थे, इसी के लिए ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई किए हैं ना। अब बताइए ये वन बाई टू तो बाहर ही रहेगा, integration of one d x क्या होता है? एक्स प्लस, अब यहां पर इसका डिफरेंशिएशन ऊपर मौजूद है कि नहीं मौजूद है? हाँ, तो यहां पर क्या कर लेते हैं, इसको अलग से कर लेते हैं, ठीक है ना, इसका इंटीग्रेशन अलग से करके यहां पर लिख लेंगे। इंटीग्रेशन ऑफ हमको करना है cos x minus sin x divided by cos x plus sin x dx। यहां पर किसको मान लेंगे टी, बताइए? Cos x plus sin x को। तो let cos x plus sin x को टी मान लेते हैं, देन इसका differentiation with respect to x। Cos x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, वो क्या हो रहा है, क्या कर रहे हैं? कॉस एक्स क्या होगा? Minus sine x plus cos x, dt by क्या होगा? dx। तो cos x minus sin x is equal to क्या होगा? dt by dx। तो cos x minus sin x dx किसके बराबर आ जाएगा? dt के बराबर। आएगा कि नहीं आएगा? आएगा ना। अब देखिए एक बार तो इसको सब्स्टिट्यूट करना है और दूसरी बार यहां पे। तो इंटीग्रेशन आप बताइए cos x minus sin x dx को क्या लिख सकते हैं? dt। और one by cos x plus sin x को क्या लिख सकते हैं? t। Integration of one by t क्या होता है? लॉग t प्लस क्या होगा? c लॉग। और t के जगह पर क्या लिख लेंगे? ये वाला ना, cos x plus sin x plus क्या हो जाएगा? c। तो इसका इंटीग्रेशन अब सीधे ये वाला यूज कर ले, इसी का इंटीग्रेशन वहां पर किए हैं, तो प्लस कितना हो जाएगा?
Log cos x plus sine x plus कितना हो जाएगा, सी हो जाएगा। ठीक है, ये ब्रैकेट इसलिए रखे हैं क्योंकि वन बाई टू से क्या है, मल्टीप्लाई है। आपको करना लिखना होगा तो ऐसे लिख लीजिए, x by two plus one by two log cos x plus sine x plus c, ये चीज हो जाए, ये आपका इंटीग्रेशन होगा। किसी को कोई दिक्कत? क्या हो रहा है?